हालो दोस्तो स्कॉलर सेलविशन में आपका स्वागत हैं मैं हूँ आपका दोस्त इलिया सर और आज इस वीडियो लेक्चर में हम लोग बात करने वाले लीनियर इक्वेशन इंट्यू वेरेबल के प्रैक्टिस सेट 1.2 के बारे में तो चलिए लट्स बिगिन दोस्तो वीडियो लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूंगा कि यह जो प्रैक्टिस सेट 1.2 इसे हमने दो पार्ट्स में डिवाइड किया था पार्ट 1 और पार्ट 2. पार्ट 1 में हमने इस प्रैक्टिस सेट के हाफ कोशन कवर किये थे और इस पार्ट में याने पार्ट 2 में हम लोग हाफ कोशन कवर करने वाले हैं. अगर आपने इस वीडियो लेक्चर सीरीज का हमारा पार्ट 1 नहीं देखा है तो यहाँ पर एक आ minus y is equals to 9 आपको वैसे ही solve करना है जैसे हमने इससे पहले part में solve किया था तो यहाँ पर में लिख देता हूँ x plus y is equals to 0 एक 4 into 4 का box बना लेंगे left side में लिखेंगे x y and x, y उपर में name देता हूँ ABCD आप इसकी जगह पर कोई और निम्म भी दे सकते है इसे हमको इस equation को हमको 4 times solve करना है तो मैं 4 बार इस equation को लिख दूँगा x plus y is equals to 0 अब यहाँ पर आपको क्या करना है x की या y की value आपको लेते जाना है ताकि आपको जो next variable है उसकी value automatically मिलती जाए तो मैं यहाँ पर मैं लूँगा value of y अगर आप चाहे तो यहाँ पर x की value भी ले सकते है पर मैं value लूँगा y की तो x plus y is equals to 0 y की जाएगा suppose मैं लेता हूँ 1 so x plus 1 is equals to 0 1 उदर भेजेंगे तो हो जाएगा minus so x is equals to 0 minus 1 यानि x का आपका answer आजाएगा minus 1 इसे हम लोग put up कर देंगे box में तो जो a के आपके coefficient हो जाएगे वो हो जाएगे minus 1,1 ऐसे ही solve करेंगे और find out करेंगे b के coefficient यहाँ पर मैं suppose y के value ले लेता हूँ 2 so x plus y is equals to 0 y की जाएगा लिखेंगे 2 तो हो जाएगा x plus 2 is equals to 0 2 उदर भेजेंगे तो हो जाएगा minus x is equals to 0 minus 2 and x का आपका answer आजाएगा minus 2 तो b के जो coefficient हो जाएगे वो हो जाएगे minus 2,2 c के लिए solve करते है x plus y is equals to 0 यहाँ पर मैं y की value ले लेता हूँ suppose 0 x plus 0 is equals to 0 0 उदर भेजेंगे तो हो जाएगा minus x is equals to 0 minus 0 and x का आपका answer आजाएगा 0 तो जो c के coefficient है वो हो जाएगे 0,0 solve करते हैं d के लिए x plus y is equals to 0 यहाँ मैं y की value लेता हूँ suppose minus 1 so x plus minus 1 is equals to 0 plus और minus हो जाएगा minus क्योंकि multiply हो जाता है तो plus into minus minus तो x minus 1 is equals to 0 minus 1 उदर जाएगा तो हो जाएगा plus 1 तो यहाँने x is equals to 0 plus 1 यहने x का आप कहां सरा जाएगा 1 जो d के coordinate से वो हो जाएगे 1, minus 1 अब यह जो सारे points है a,b,c,d यह हमको plot करना है graph के उपर तो चलिए चलते है graph के उपर यहाँ पर जो a के coordinate है सबसे पहले वो देखते है वो है minus 1,1 पहला है negative, दूसरा है positive यह आएगा coordinate 2 में तो graph के उपर इसे place करेंगे x से लेंगे minus 1 और y से लेंगे 1 जहाँ जाके line intersect हो रहे वो है हमारा point a b के अगर आप coordinates देखेंगे तो वो है minus 2,2 यहाँ भी यह first number negative है दूसरा number positive है यानि यह भी second coordinate में आएगा तो x से लेते हैं minus 2 और y से लेंगे 2 तो जहाँ जाके line intersect हो रहे वो है हमारा point b चलते हैं c के लिए c के जो coordinates थे वो थे 0,0 अब यह 0,0 आएगा directly origin पे तो यहाँ पर कोई lines draw करने की ज़रोद नहीं यह strip origin पे point देदेंगे और वहाँ लिखेंगे c 0,0 d के अगर आप coordinates देखेंगे तो वो थे 1,-1 यहाँ जो first number है वो positive और second number जो है वो negative है यानि यह जो हमारा point है यह आएगा quadrant 4 में तो x से लेते हैं minus 1 तो यह जहाँ जाके intersect हो रहे हैं वो है हमारा point d अब आपको क्या करना है एक straight line draw करना है ताके वो यह a b c d सारे points में से pass हो जाए तो जैसे आप board पे देख रहे होंगे कि यह सारे points में से pass हो रहा है ठीक है अब यहाँ पर आपको इसका equation लिख देना है वो है x plus y is equals to 0 ऐसे ही solve करेंगे second equation के लिए जो हमारी second equation है वो है 2x minus y is equals to 9 एक फिर से मैं box बना लेता हूँ 4 into 4 का left side में लिखेंगे x y और x comma y उपर में name देता हूँ suppose pqrs इसे भी हमें 4 times solve करना है तो 4 times हम लोग solve करेंगे 2x minus y is equals to 9 यहाँ पर मैं क्या करूँगा यह जो equation है वहाँ पर x के सामने coefficient दिया है तो ऐसा अगर equation आता है जहाँ पर variable से पहले coefficient दिया है तो आपको याद रखना है आपको उसी variable की value लेना है जिसके आगे coefficient दिया है तो यहाँ x के सामने coefficient दिया है तो मैं यहाँ पर x के value लेते जाओंगा ताकि हमारा y का जो answer है वो बहुत easy लिया जाए तो suppose मैं x की value लेता हूँ 2 so 2x minus y is equal to 9 2 into 2 minus y is equal to 9 2 to 0 होता है 4 4 minus y is equal to 9 4 उदर लेके जाएंगे तो हो जाएगा minus so minus y is equal to 9 minus 4 minus y is equal to 5 याने y का आपका answer आजाएगा minus 5 तो जो p के coordinates हो जाएंगे वो हो जाएंगे minus 2, minus 5 solve करते हैं q के लिए 2x minus y is equal to 9 यहाँ पर मैं x की value लेता हूँ suppose 3 so 2 into 3 minus y is equal to 9 2, 3 हो जाएगा 6 6 minus y is equal to 9 6 उदर बेजेंगे तो हो जाएगा minus so minus y is equal to 9 minus 6 minus y is equal to 3 याने y का आपका answer आजाएगा 3 जो q के coordinates हो जाएंगे वो हो जाएंगे यहाँ पर 3, minus 3 solve करते हैं r के लिए यहाँ पर suppose मैं x की value ले लेता हूँ 4 so 2x minus y is equal to 9 2 into 4 minus y is equal to 9 2, 4 हो जाएगा 8 so 8 minus y is equal to 9 minus y is equal to 9 minus 8 minus y is equal to 1 याने y का आपका answer आजाएगा minus 1 तो यहाँ जो r के coordinates हो जाएंगे वो हो जाएंगे 4, minus 1 solve करते हैं yes के लिए मैं यहाँ पर जो x का value है वो suppose ले लेता हूँ 5 so 2x minus y is equal to 9 x की जगा लिखेंगे 5 तो हो जाएगा 2 into 5 minus y is equal to 9 2, 5 से हो जाएगा 10 10 minus y is equal to 9 10 उधर भेजेंगे तो हो जाएगा minus y is equal to 9 minus 10 minus y is equal to minus 1 याने y का जो आपका answer है वो हो जाएगा 1 तो जो coordinate से yes के वो है 5,1 अब इसे place कर देंगे graph के ओपर सबसे पहले लेंगे p वाला point p के जो coordinates आप देख रहे हैं वो है 2, minus 5 इसे plot करेंगे graph के ओपर तो x से लेना है 2, y से लेना है minus 5 यह आएगा coordinate 4 में जहाँ पर जाके line intersect हो रहे है आपके लिए r के coordinates देखेंगे तो वो है 4, minus 1 पहला positive दूसरा negative यानि ये भी हमारा जो है वो आएगा coordinate 4 में तो x से लेते है 4 और y से लेते है minus 1 जहाँ जाके line intersect हो रहे है वो है हमारा point q yes के अगर आप coordinates देखेंगे तो yes के जो coordinates है वो है 5,1 यानि ये दोनो positive है यानि ये coordinate 1 में आएंगे तो x से लेते है 5, y से लेते है 1 जहाँ जाके line intersect हो जाएंगे वो है हमारा point yes अब आपको क्या करना है इन सारे points में से pass होती है एक line draw करना है जैसे आप board पे देख रहे होंगे तो हमारे answer के लिए compulsory है कि वो दो line जो है कही ना कहीं जाके intersect होना ज़रूरी है तो अगर ऐसे line आ जाते है जो intersect नहीं हो रहे तो आपको line को extend कर देना है मैं first वाली line को extend करता हूँ जैसे मैं extend करूँगा आप देखेंगे ये दोनो line जाकर intersect हो गए कहीं पर जहां जाके ये दो line intersect हो रहे है और वही हमार answer है तो आप देख रहे होंगे कि ये जो line है वो जाके intersect हो रहे हमारे 3, minus 3 पर और वही हमार answer है तो last में हम लोग लिख देंगे the solution is x, y is equals to 3, minus 3 that is our final answer चलते हैं wait number 2, question number 4 की तरफ wait number 2, question number 4 देखेंगे आप तो वो है 3x minus y is equals to 2 and 2x minus y is equals to 3 first वाला equation लेता हूँ 3x minus y is equals to 2 एक 4 into 4 का box बनाता हूँ x, y, x, y, उपर लिख देता हूँ e, b, c, d, 4 times हमें solve करना है तो 4 बार लिख देंगे 3x minus y is equals to 2 यहां भी हमको x की value लेना है क्योंकि x के सामने ही coefficient दिया है तो यहां पर x की value suppose मैं ले लेता हूँ 2, 3 into 2 minus y is equals to 2 3, 2 हो जाएगा 6 6 minus y is equals to 2 minus y is equals to 2 minus 6 minus y is equals to minus 4 याने y की आप क्या value आजाएगा 4 तो जो a के coordinates हो जाएगे 2, 4 solve करते हैं b के लिए b के coordinates में b के suppose यहां पर मैं x की value लेता हूँ 3 into 1 minus y is equals to 2 3 1 जा हो जाएगा 3, 3 minus y is equals to 2 3 उदर लेके जाएगे तो हो जाएगा minus y is equals to 2 minus 3 minus y is equals to minus 1 याने y का आपका answer आजाएगा 1 तो यहां जो b के coordinates से वो हो जाएगे 1, 1 c के लिए solve करते हैं suppose c के लिए मैं x की value लेता हूँ 0 3 into 0 minus y is equals to 0 3 into 0 हो जाएगा 0 0 minus y is equals to 2 0 उदर भी जाएगे तो हो जाएगा minus तो minus y is equals to 2 minus 0 minus y is equals to 2 याने y का आपका answer आजाएगा minus 2 इसे place करते हैंगा box में तो जो c के coordinates से वो हो जाएगे 0, minus 2 d के लिए solve करते हैं minus 3 उदर भी जाएगे तो हो जाएगा plus 3 so minus y is equals to 2 plus 3 minus y is equals to 5 याने y का आपका answer आजाएगा 5 इसे box में place करेंगे तो जो d के coordinates से वो हो जाएगे minus 1, minus 5 इसे place करते हैंगे graph के ओपर a को place करते हैं a के coordinates से 2, 4 coordinate 1 में आएगा तो x से लेंगे 2 y से लेंगे 4 जहाँ जाके line intersector है वो है हमारा point a b के coordinates अगर आप देखेंगे तो वो है 1, 1 दोनों positive quadrant 1 में आएगा तो x से 1, y से 1 जहाँ जाके intersector है वो है point b c के coordinates से 0, minus 2 अब x की जगा 0 आया है याने x से कुछ नहीं लेना है जहाँ जाके line intersector है वो है point d एक straight line draw करना है जो यह सारे points में पास हो जाए और उसके पास उसका equation लिख देना है 3x minus y is equals to 2 ऐसे ही solve करेंगे जो second equation है उसके लिए जो second equation है वो है 2x minus y is equals to 3 4 into 4 का box बना लेंगे x, y, x, y उपर लिख देता हूँ suppose pqrs 4 times हमको solve करना है तो 4 times इस equation को लिख देता हूँ 2x minus y is equals to 3 यहाँ पर भी x के सामने coefficient है तो यहाँ पर भी आपको x की value लेते जाना है suppose x की value फिर से में लेता हूँ 2 so 2 into 2 minus y is equals to 3 2, 2 जा हो जाएगा 4, 4 minus y is equals to 3 4 उदर भीजेंगे तो हो जाएगा minus minus y is equals to 3 minus 4 minus y is equals to minus 1 यान y का आप का आणसर आजाएगा 1 तो जो coordinates हो जाएगे p के वो हो जाएगे 2,1 क्यों के लिए solve करते है 2x यहाँ पर मैं x की value लेता हूँ suppose 3 so 2x minus y is equals to 3 2 into 3 minus y is equals to 3 2, 3 जा हो जाएगा जाएगे वो हो जाएगे 3,3 solve करते है r के लिए suppose मैं यहाँ पर x की value लेता हूँ 4 so 2x minus y is equals to 3 2 into 4 minus y is equals to 3 2,4 जा हो जाएगा 8 8 minus y is equals to 3 8 उदर भीजेंगे तो हो जाएगा minus minus y is equals to 3 minus 8 minus y is equals to minus 5 याने y का आपका answer आजाएगा 5 इसे box में place करते ही जो r के coordinates है वो हो जाएगे 5,4 solve करते है yes के लिए 2x minus y is equals to 3 यहाँ पर x की value suppose मैं लेता हूँ 0 so 2 into 0 minus y is equals to 3 2 into 0 हो जाएगा 0 0 minus y is equals to 3 minus y is equals to 3 minus 0 minus y is equals to 3 यहाँ मारा final answer रहेगा तो y is equals to minus 3 हो जाएगा इसे place कर देंगे box में तो जो s के coordinate से वो हो जाएगे 0, minus 3 अब जो p है इसे plot करते है graph के ओपर p के coordinate से 2,1 दोनों positive है तो coordinate 1 में आएगा तो x से 2, y से 1 जहाँ जाके intersect हो रहा है वो है point p solve करते है q के लिए q के coordinate से 3,3 दोनों positive है तो ये भी coordinate 1 में आएगा तो x से 3, y से 3 जहाँ जाके intersect हो रहा है वो है point q solve करते है r के लिए r के coordinate से 4,5 ये भी दोनों positive है तो जाकर जहां मिलेंगे वो है हमारा point r yes के अगर आप coordinate देखेंगे तो वो है 0, minus 3 अब x से कुछ ने लेना और दोनों लाइन जाके जहां intersect हो रहे वो हमारा answer रहेगा तो दोनों लाइन आकर intersect हो रहे x को minus 1 पे और y को minus 5 पे वो ही हमारा answer है तो last में हम लोग लिखेंगे the solution is x, y is equals to minus 1, minus 5 दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपको याद दिलाना चाहूंगा कि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो इस वीडियो को like कीजिए हमारी channel को subscribe कीजिए bell icon को दबाईए notification को all कीजिए ताकि जब भी हम एक new video upload करे आपको उसका notification मिल जाए चलिए चलते है bit number 2 question number 5 की तरह bit number 2 question number 5 अगर आप यहां देखेंगे तो वो है 3x minus 4 y equals to minus 7 and 5x minus 2 y equals to 0 यह जो question है दोस्तों अभी बहुत हटके question है क्योंगि यहां पर x का भी coefficient दिया है और y का भी coefficient दिया है इस condition में आपके उपर depend करता है अब आप x का value put up करना चाहते है या y का value put up करना चाहते है पर आपको ध्यान रखना है अगर आप x का value put up करते है तो जो solution आएगा वो 4 से divide होने के बाद हमारा natural number आना चाहिए या तो एक decimal number आना चाहिए decimal number में भी अगर आप 0.5 में answer ला सकते है तो बहुत easy हो जाएगा क्योंकि 0.2, 0.3 अगर ऐसे answer आते तो वो थोड़ा सा difficult हो जाता है graph के उपर solve करने के लिए तो मैं यहाँ पर लेता हूँ x के values ताके हमारे y के values easily आ जाए तो यहाँ पर मैं solve करूँगा x के लिए आप चाहे तो y के भी value ले सकते है तो 3x-4y is equal to minus 7 सबसे पहले मैं x के लेता हूँ minus 1 value so 3 into minus 1 minus 4y is equal to minus 7 3 into minus 1 हो जाएगा minus 3 so minus 3 minus 4y is equal to minus 7 minus 3 मैं उदर भेजूँगा तो हो जाएगा plus 3 so minus 4y is equal to minus 7 plus 3 minus 4y is equal to minus 4 y is equal to minus 4 divided by minus 4y का आप का answer आजाएगा 1 इसे आप box में place करेंगे तो जो a के coordinate से वो हो जाएगे minus 1,1 तो ऐसे ही आपको सो समझ के x की या y की value आपको लेना है ताके हमारा जो next variable है उसकी value हमको मिल सके easily solve करते हैं फिर से 3x minus 4y is equal to minus 7 यहां मैं x की value लेता हूँ suppose minus 3 so 3 into minus 3 minus 4y is equal to minus 7 3 into minus 3 हो जाएगा minus 9 minus 9 minus 4y is equal to minus 7 minus 9 में उधर बेज़ूंगा तो हो जाएगा वो plus 9 so minus 4y is equal to minus 7 plus 9 minus 4y is equal to plus 2 y is equal to 2 divided by minus 4 y is equal to minus 0.5 अब यह जो answer है यह decimal हमें answer है पर यहां पर आप देखेंगे तो point के बाद जो number है वो 5 है तो point के बाद अगर 5 आता है तो यह easy हो जाता है हमें graph के उपर represent करने के लिए तो यह answer हम लोग place कर देंगे box में तो जो b के coordinate से वो हो जाएगे minus 3, minus 0.5 solve करते हैं c के लिए 3x minus 4y is equal to minus 7 यहां पर मैं x की value ले लेता हूँ suppose minus 5 so 3 into minus 5 minus 4y is equal to minus 7 3 into minus 5 हो जाएगा minus 15 minus 15 minus 4y is equal to minus 7 minus 15 उदर भेजेंगे तो हो जाएगा plus 15 minus 4y is equal to 7 minus 7 plus 15 minus 4y is equal to 8 y is equal to 8 divided by minus 4 y का आप का answer आजाएगा minus 2 इसे box में place करते ही आपके c के coordinate से वो हो जाएगा minus 5, minus 2 solve करते हैं d के लिए तो यहाँ पर मैं x की value लेता हूँ suppose 1 3x minus 4y is equal to minus 7 3 into 1 minus 4y is equal to minus 7 3 1 जा हो जाएगा 3 3 minus 4y is equal to minus 7 minus 4y is equal to minus 7 minus 3 y is equal to minus 10 divided by minus 4 minus minus got cancelled तो y is equal to 10 divided by 4 तो y का आपका answer आजाएगा 2.5 तो यहाँ पर भी जो answer है वो point में है पर point के बाद जो है वो 5 है तो यह भी answer हमारा correct है यह से भी हम easily represent कर सकते है graph के उपर box में लिख देंगे तो जिए d के coordinate से वो हो जाएगे 1,2.5 इसे place करते है graph के उपर सबसे पहले जो point A है उसके coordinate से minus 1,1 यह आएगा हमारा quadrant 2 में तो x से लेते है minus 1 y से लेते है 1 तो जहां जाके intersect हो जाएगे वो है हमारा point A b के coordinate से अगर आप देखेंगे तो वो है minus 3, minus 0.5 यहाँ पर यह जो दोनों है point है वो दोनों number है वो negative है तो यह आए जागा quadrant 3 में तो x से लेते है minus 3 y से लेते है 0.5 0.5 आएगा 0 और 1 के exactly middle में तो y से लेते है 0.5 जहां जाके intersect हो रहे वो है point B c के coordinates अगर आप देखेंगे तो वो है minus 5, minus 2 यह भी जो है हमारा वो आ जाएगा quadrant 3 में तो x से लेते है minus 5 y से लेते है minus 2 जहां जाके intersect हो रहे वो है point C d के coordinates है 1, 2.5 यह जो point है यह दोनों positive है तो यह आए गया coordinate 1 में तो x से लेते है 1, y से लेते है 2.5 2.5 will be exactly in between 2 and 3 तो वहां से लेते है 2.5 जहां जाके intersect हो रहे है वो है हमारा point D अब आपको एक straight line draw करना है तो यहाँ आप देखेंगे तो जैसे ही आप straight line draw करेंगे तो यह जो line है वो सारे points में से pass हो रही है ऐसे ही हमको solve करना है for the second equation 5x-2y is equal to 0 यहाँ पर जो equation दिये है इसे हमको 4 times solve करना है तो मैं 4 into 4 का box बना लूँगा x, y, y, y उपर निन देता हूँ PQRS 4 times solve करना है तो 4 times लिख दूँगा 5x-2y is equal to 0 यहाँ आप x की value ले सकते है या y की value ले सकते है suppose मैं यहाँ पर value लेता हूँ x की सबसे पहले मैं लेता हूँ 2 5x-2y is equal to 0 5 into 2-2y is equal to 0 5 to 2 हो जाएगा 10 10-2y is equal to 0 10 उदर वेज़ेंगे तो हो जाएगा minus 2y is equal to 0 minus 10 minus 2y is equal to minus 10 y is equal to minus 10 divided by minus 2y का आपका अंसर आजाएगा 5 इसे place कर देंगे box में तो जो e के coordinate से वो हो जाएगा 2,5 so all करते है q के लिए यहाँ पर मैं q की value लेता हूँ suppose minus 2 so 5x-2y is equal to 0 5 into minus 2 minus 2y is equal to 0 5 into minus 2 हो जाएगा minus 10 minus 10 minus 2y is equal to 0 minus 10 उदर भीज़ेंगे तो हो जाएगा plus 10 minus 2y is equal to 0 plus 10 minus 2y is equal to 10 y is equal to 10 divided by minus 2 y का आपका अंसर आजाएगा minus 5 इसे place कर देंगे box में तो जो q के coordinate से वो हो जाएगा minus 2, minus 5 so all करते है r के लिए 5x minus 2y is equal to 0 यहाँ पर x की value suppose में लेता हूँ 1 minus 5 is minus 5 so minus 2y is equal to minus 5 y is equal to minus 5 divided by minus 2 y is equal to 2.5 तो जो coordinate से एक rk वो हो जाएगे 1, 2.5 solve करते हैं यह के लिए 5x minus 2y is equal to 0 यहाँ पर में x की value लेता हूँ suppose minus 1 so 5 into minus 1 minus 2y is equal to 0 5 into minus 1 हो जाएगा minus 5 minus 5 minus 2y is equal to 0 minus 5 उदर बेज़ेंगे तो हो जाएगा plus 5 minus 2y is equal to 0 plus 5 minus 2y is equal to 5 y is equal to 5 divided by minus 2y का आप cancer आजाएगा minus 2.5 इसे box में place करते हैं इसके coordinate हो जाएगे minus 1, minus 2.5 चलिए 1 by 1 इसे place करते हैं graph के उपर सबसे पहले लेते हैं p को p के coordinate से 2,5 दोनों positive है तो coordinate 1 में आएगा तो x से लेते हैं 2, y से लेते हैं 5 जहां जाके intersect हो रहा है वो है point p q के लिए solve करेंगे तो q के जो coordinates थे minus 2, minus 5 दोनों negative है तो coordinate 3 में आएगा तो x से लेते हैं minus 2, y से लेते हैं minus 5 जहां जाके line intersect हो रहा है वो है point q R के अगर आप coordinates देखेंगे तो वो थे 1, 2.5 दोनो positive है यह coordinate 1 में आएगा तो X से लेंगे 1, Y से लेंगे 2.5 2.5 मैंने पहले ही बता चुका हूँ कि वो exactly middle में होगा 2 हो 3 के तो जहां जाके line intersect हो रहे वो है हमारा point R, so all करते हैं Yes के लिए Yes के जो coordinates थे वो थे minus 1, minus 2.5 दोनो negative है तो यह आएगा coordinate tree में तो X से लेंगे minus 1 Y से लेंगे minus 2.5 दोनो जहां जाके intersect हो रहे वो है हमारा point Yes, straight line आपको draw करना है straight line अगर आप draw करेंगे तो आप देखेंगे कि वो line सारे points में से पास हो रही अब यह जो दो line जहां जाके intersect हो रहे है वो हमारा final answer रहेगा तो यहाँ पर आप देख रहेंगे कि दोनों line जाकर intersect हो रहे है X को 1 पे और Y को 2.5 पे यानि वह ही हमारा answer है The solution is X, Y is equals to 1, 2.5 चले चलते हैं इस practice set के last question की तरव जो कि है हमारा beat number 2, question number 6, beat number 2, question number 6 अगर आप देखेंगे तो वह है 2X minus 3Y is equals to 4 and 3Y minus X is equals to 4 जैसे हमने beat number 2 question number 5 solve किया था वैसे ही हमको solve करना है 6 1 भी तो यहाँ पर 4 into 4 का box बना लेंगे left side में लिखता हू XY X, Y उपर लिख देता हू ABCD सारे values तो यहाँ पर हमको X की या Y की कि किसी की भी value लेनी है मैं लेता हू Y की value suppose first one में हम लेते है Y की value as minus 1 so 2X minus 3 into minus 1 is equals to 4 minus 3 into minus 1 हो जाएगा plus 3 so 2X plus 3 is equals to 4 plus 3 उधर भेज़ेंगे तो हो जाएगा minus 2X is equals to 4 minus 3 2X is equals to 1 X is equals to 1 divided by 2 याने X का आपका अंसर आजाएगा 0.5 इसे box में प्लेस कर देंगे तो जो एक के कॉर्डिंट से वो हो जाएगे 0.5,1 second B के लिए solve करते हैं सबोज यहाँ पे मैं Y की value लेता हू 2 so 2X minus 3Y is equals to 4 2X minus 3 into 2 is equals to 4 2X minus 6 is equals to 4 minus 6 उधर भेज़ेंगे तो हो जाएगा plus 6 2X is equals to 4 plus 6 2X is equals to 10 X is equals to 10 divided by 2 याने X का आपका answer आजाएगा 5 जैसे यह box में place करेंगे B के जो कॉर्डिंट से वो हो जाएगा 5,2 solve करते हैं C के लिए यहाँ पे मैं suppose C की value लेता हू minus 4 so 2X minus 3Y is equals to 4 2X minus 3 into minus 4 is equals to 4 minus 3 into minus 4 हो जाएगा plus 12 2X minus 12 2X plus 12 is equals to 4 plus 12 उदर बेज़ेंगे तो हो जाएगा minus so 2X is equals to 4 minus 12 2X is equals to minus 8 X is equals to minus 8 divided by 2 X का आपका answer आजाएगा minus 4 जैसे box में place करेंगे तो C के कॉर्डिंट से वो हो जाएगा minus 4, minus 4 solve करते हैं last D के लिए suppose मैं यहाँ पे Y की value लेता हम 1 so 2X minus 3Y is equals to 4 2X minus 3 into 1 is equals to 4 2X minus 3 is equals to 4 minus 3 उदर बेज़ेंगे तो हो जाएगा plus 3 तो 2X is equals to 4 plus 3 2X is equals to 7 X is equals to 7 divided by 2X याने X का आपका answer आजाएगा 3.5 अब इसे सारे points को लेकर हमको graph के उपर solve करना है सबसे पहले plot करते हैं A को A के coordinates अगर आप देखेंगे तो वो है 0.5 comma minus 1 पहला positive दूसरा negative याने ये आएगा coordinate 4 में तो X से लेते है 0.5 Y से लेते है 1 जहां जाके intersect हो है वो है point A B के coordinates अगर आप देखेंगे तो वो है 5 comma 2 दोनों positive है तो coordinate 1 में आएगा तो X से लेंगे 5 Y से लेंगे 2 जहां जाके line intersect हो है वो है हमारा point B C के coordinates आपको पता है वो है minus 4 comma minus 4 दोनों negative है तो ये coordinate 3 में आएगा तो X से लेते है minus 3 Y से लेते है minus 3 जहां जाके line intersect हो रहा है वो है हमारा point C D के coordinates है 3.5 comma 1 ये यहाँ पर भी दोनों positive है तो coordinate 1 में आएगा तो X से लेते है 3.5 Y से लेते है 1 जहां जाके intersect हो रहा है वो है हमारा point D अब आपको क्या करना है यह सारे point में से पास होती है एक line draw करना है तो जैसे आप देख रहे हैं यह line जो है सारे point में से पास हो रही है नीचे हम लोग equation का नाम लिख देंगे 2x-3y is equal to 4 ऐसे ही solve करेंगे second equation को second equation है 3y-x is equal to 4 यहाँ पर x पीछे दिया है और y पेले दिया है but it doesn't make any difference क्योंकि हमको y की value put up करना है क्योंकि y के सामने ही coefficient है तो x का value हमारा automatically आता जाएगा एक 4 into 4 का box बना लेंगे xyx,y उपर name दे जाता हूँ pqrs solve करते हैं यहाँ पर by taking the value of y y की suppose मैं value ले ले लता हूँ 0 so 3y-x is equal to 4 3 into 0 minus x is equal to 4 3 into 0 हो जाएगा 0 0 minus x is equal to 4 minus x is equal to 4 minus 0 minus x is equal to 4 x is equal to minus 4 यह हमारा final answer रहेगा तो जैसी box में place करेंगे तो जो p के coordinate से वो हो जाएगा minus 4,0 क्योंकि लिए solve करते हैं यहाँ पर जो y की value है suppose मैं ले ले लेता हूँ 1 so 3y-x is equal to 4 3 into 1 minus x is equal to 4 3 into 1 हो जाएगा 3 3 minus x is equal to 4 minus x is equal to 4 minus 3 minus x is equal to 1 याने x का आप कांसर आजाएगा 1 box में place करते ही q के coordinates मिल जाएगे वो है minus 1,1 solve करते हैं यहाँ पर r के लिए r का suppose यहाँ पर मैं y की value ले लेता हूँ suppose 2 so 3y-x is equal to 4 3 into 2 minus x is equal to 4 3 into 2 हो जाएगा 6 6 minus x is equal to 4 6 उदर बेजेंगे तो हो जाएगा minus minus x is equal to 4 minus 6 minus x is equal to minus 2 x is equal to 2 यह हमारा final answer रहेगा box में place करते ही आपके r के coordinates हो जाएगे वो हो जाएगे 2,2 yes के लिए solve करते है y की suppose मैं value ले लेता हूँ 3 so 3y-x is equal to 4 3 into 3 minus y minus x is equal to 4 3 into 3 हो जाएगा 9 9 minus x is equal to 4 minus x is equal to 4 minus 9 minus x is equal to minus 5 x का आपका answer आजाएगा 5 तो जो x के coordinates हो जाएगे वो हो जाएगे 5,3 इसे plot करते है graph के ओपर p के coordinates सबसे पहले plot करेंगे p के coordinates से minus 4,0 x का coordinate है minus 4 और y तो 0 है यानि y से कुछ नहीं लेना है तो x का minus 4 left हाई side में आएगा वहाँ पर आपको point दे देना है और लिखना है p minus 4,0 क्योंके जो coordinates थे वो थे minus 1,1 पहला negative दूसरा positive यानि ये coordinate 2 में आगा तो x से minus 1 और y से 1 यानि जहाँ जाके intersect हो रहे वो है हमारा point Q R के जो coordinates थे वो थे 2,2 दोनों positive यानि coordinate 1 में आएगा तो x से 2,y से 2 जहाँ जाके intersect हो रहा है वो है point R yes के coordinates थे 5,3 दोनों positive तो coordinate 1 में आएगा तो x से लेते 5,y से लेते 3 जहाँ जाके intersect हो रहे वो है हमारा point yes ऐसी line draw करना है जो सारे points में से pass हो तो आप देख रहे होंगे कि यह सारे points में से pass हो रही है पर यहाँ पर problem यह है कि यह दो line intersect नहीं हो रहे दो line अगर intersect नहीं होते तो हमें पता है जो graph है उसके उपर क्या करना है जो line से उसे extend करना है तो यह दोनो line को extend करेंगे तो मैं यहाँ पर extend करता हूँ जैसे मैं extend करता हूँ आप देख रहे होंगे कि यह line जाकर intersect हो रहे कहीं जहां जाके intersect हो रहे वो है 8,4 क्योंकि x को लग रहा है 8 पर और y को लग रहा है वहाँ पर 4 पर और वही हमारा final answer रहेगा तो last में हम लोग लिखेंगे the solution is x, y is equal to 8,4 तो I hope दोस्तों कि आपको यह जो questions हमने solve किये यह बहुत अच्छे से समझ में आये होंगे तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही उम्मीद करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपके कोई query है कोई suggestion है तो आप हमारे comment box में लिखे मैं उससे जरूर reply करने की कोशिश करूँगा तो मिलते एक आपसे नए वीडियो में till then, this is Ilya Sir signing off, take care